How to download CMA Inter Group 1, Group 2 suggested answer, Final Group 3 and Final Group 4 except foundation, क्योंकि फाउंडेशन का सजेस्टेड आंसर नहीं रहता है। तो आइए विदाउट वेस्टिंग अ टाइम आप लोग इसको जानें। तो सबसे पहले आपको गूगल ब्राउज़र में जाना है, गूगल क्रोम में जाना है, वहाँ पे गूगल में जाकर वहाँ टाइप करना है ICMAI। फर्स्ट जो सबसे पहले आएगा वहाँ पे जाके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज में पहुँच जाएंगे। इस पेज में आने के बाद से वहाँ पे देखिए होम है, अबाउट अस है, मेंबर है और स्टूडेंट्स है। तो वहाँ स्टूडेंट्स पे आपको क्लिक करना है। आप स्टूडेंट्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद से आप नेक्स्ट पेज में पहुँचेंगे। वो पेज ऐसा रहेगा, मैं बता रहा हूँ, देखिए वो इस तरह का पेज आ जाएगा, ठीक है। उस पेज में आने के बाद से आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका राइट साइड में देखिएगा, यहाँ पर वीडियो जहाँ बना हुआ, उस वीडियो के बना होने पे वहाँ पे स्टूडेंट्स पोर्टल बोल के होगा, students connect portal, students connect portal. उस स्टूडेंट्स कनेक्ट पोर्टल पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। तो स्टूडेंट कनेक्ट पोर्टल पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज ओपन होगा। देखिए ऐसा पेज आएगा। इस पेज में आने के बाद से आपको नीचे आना है, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा 70 नंबर में सजेस्टेड आंसर, उसके बगल में क्लिक here, तो क्लिक here पे क्लिक करेंगे। फिर क्लिक करने के बाद से आप इस पेज में आ जाएंगे। फिर यहाँ लिखा हुआ है download suggested answers from December 2011 term up to December 2019 term new, उस पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो आप फिर क्या होगा, वो नेक्स्ट पेज में आ जाएंगे। वो नेक्स्ट पेज ऐसा होगा। उस नेक्स्ट पेज में आपको सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे एंटर करना है। फिर जो कैप्चा दिखाई दे रहा है यहाँ पर, उसको देख देख के उस बॉक्स में टाइप कर देना है। पहले वाले बॉक्स में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, दूसरे वाले बॉक्स में जो यहाँ पे दिखेगा आपको जो नंबर, कुछ भी अल्फ़ाबेट नंबर वहाँ पे टाइप कर लेना है। जैसा बड़ा है तो बड़ा, छोटा है तो छोटा, जैसा है वैसा देखना है। आपको नहीं समझ में आ रहा तो यहाँ पे दो ठो बटन है उसके बगल में, फिर से उसको फ्रेश करके आप करेंगे और फिर लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप इस पेज में आ जाएंगे। वो पेज आपका ऐसा रहेगा। फिर से रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर यहाँ पे है टर्म्स एंड सिलेबस। तो यहाँ टर्म एंड सिलेबस में यहाँ स्क्रॉल करेंगे, आपको जिस टर्म का पेपर चाहिए, सपोज 2019 का जून का चाहिए, 2019 का दिसंबर का या 2018 का चाहिए, तो वहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ सबमिट है, सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के नेक्स्ट बाद ही आप इस पेज में आ जाएगा। सपोज मैं यहाँ पे दिसंबर 2019 सिलेबस 2019, दिसंबर 2019 का हम मैं सजेस्टेड आंसर चाहता हूँ और सिलेबस क्या है 2016 का।
तो यहाँ पे सेट कर लिया। सेट करने के बाद से मैं सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद से फिर क्या होगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। देखिए आप इस पेज में पहुँच जाएंगे। इस पेज में पहुँचने के बाद यहाँ इंटरमीडिएट ग्रुप वन है, ग्रुप टू है, फाइनल का ग्रुप थ्री है, फाइनल का ग्रुप फोर है और बगल में क्लिक here करके लिखा है डाउनलोड करना। आपको जो पेपर डाउनलोड करना है वहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे। तो इसी तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। और कोई तरह का प्रॉब्लम हो तो आप कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। Thanks for watching. मैं इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो direct link है, यानी ये वाला पेज जहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और डायरेक्ट लॉगिन लॉगिन कर लेंगे, ये मैं आपको लिंक दे दूंगा। डायरेक्ट आप इस पेज में आके भी ये रजिस्ट्रेशन नंबर कैप्चा डाल के फिर रजिस्ट्रेशन और यहाँ पे टर्म को सेलेक्ट करके आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। मैं उसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा। और सबसे पहला वाला जो वेबसाइट का लिंक है वो फर्स्ट में दूंगा और सेकंड में क्या करूँगा जिससे आप डायरेक्ट डाउनलोड करेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर के थ्रू, वो वाला भी लिंक दूसरे पे दे दूंगा। Thanks for watching.